बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धामी की जय, सर सुंदर साथी की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजे। श्री राज श्यामा जी के चरणों में शत शत नमन। सुंदर साथ जी, आप श्री राज जी श्यामा जी की मेहर से, सदगुरु महाराज जी की प्रेरणा से विराट को समझने का प्रयास करते हैं। सदगुरु महाराज श्री जवाहर दास महाराज जी ने विराट का सुंदर वर्णन प्रस्तुत किया है, बेहद ही सरलता से, सहजता से। आइए जानते हैं। मोहादि के आदि लो जेती उपजी सृष्ट, तिन सारों ने यूँ कहा जो किनु न देखा दृष्ट, जो किनु न देखा दृष्ट। श्री परम धाम को धाम धनी श्री प्राणनाथ जी ने अपने जागृत ज्ञान के द्वारा श्री मुखवाणी में बड़े विस्तार पूर्वक वर्णन किया है। इस ब्रह्मांड में चौदह लोक हैं, जिनमें सात लोक तले हैं। मृत्यु लोक के तले सात लोक, अतल बालासुर दानव का लोक, वितल हाटकेश्वर महादेव का स्थान, सुतल बलि राजा का स्थान, तलातल मायासुर का निवास स्थान, महातल कद्रु से उत्पन्न नागलोक, रसातल निवात कवच आदि राक्षस, पाताल वासुकी संकुलिक आदि नागलोक। और जहाँ पर हम निवास करते हैं इसको मृत्युलोक कहते हैं। यहाँ पर सात समुद्र है, घेर कर सात समुद्र, लवण समुद्र, इक्षु समुद्र, सोरा समुद्र, घृत समुद्र, दधि समुद्र, क्षीर समुद्र और मीठा समुद्र। और सात ही द्वीप है। ठीक मध्य जम्बू द्वीप, पलक्ष द्वीप, शालमणि द्वीप, कुश द्वीप, कोच द्वीप, शाक द्वीप, पुष्कर द्वीप। तो इस तरह से सात समुद्र और सात ही द्वीप।
जो मध्य भाग में जम्बू द्वीप है, जिसके नौ खंड है और जहाँ हम निवास करते हैं वह नवा खंड है, इसको भरत खंड कहते हैं। इसके ऊपर छह लोक हैं। भूवलोक, पितृगण निवास स्थान, स्वर्गलोक, इंद्रपुरी, नैमित्तिक प्रलय में यहाँ तक का सब नाश हो जाता है। महरलोक, धर्म राजा की पुरी, जहाँ गण निवास करते हैं, जनलोक, ब्रह्मा के मानसी पुत्रों का स्थान, तपलोक, तपस्वी पुरुषों का स्थान, सतलोक, जिनमें तीन पुरी है, ब्रह्मा की पुरी, वैकुंठ धाम और शिवपुरी। इन चौदह लोकों को घेर कर अष्ट आवरण आए हैं। ये देखिए अष्टावरण, पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व, आकाश तत्व, मन, बुद्धि और अहंकार। आठ आवरण हुए। अष्टावरण से ऊपर ज्योति स्वरूप, ज्ञान शक्ति गायत्री, यहाँ तक हुआ आदि नारायण का स्थूल शरीर। इसके ऊपर आदि नारायण के सूक्ष्म में महातत्व, कारण में सात शून्य और ऊपर आदि नारायण का महाकारण शरीर है, जिसमें तीन लीला होती है। आदि नारायण की लीला, ब्रिज लीला, रास लीला। इस ब्रह्मांड में चार द्वीप है। एक एक द्वीप में एक एक अरब सखियाँ रहती हैं। मध्य के पुष्कर द्वीप में आदि नारायण सखियों सहित निवास करते हैं। यहाँ तक की भूमिका हद मिट जाने वाली है। अब इनसे ऊपर महाशून्य निराकार है। इस आदि नारायण के ब्रह्मांड के ऊपर महाशून्य और ऊपर हम देखते हैं प्रणव ब्रह्म, रोदनी शक्ति, मन स्वरूप रोदनी शक्ति, अनेक शक्तियों द्वारा बेहद के पहले द्वार पर पहरा देते हैं अव्याकृत के स्थूल पाद में।
और अव्याकृत के सूक्ष्म में काल निरंजन है, जो बहत्तर हज़ार शक्तियों द्वारा बेहद के द्वार पर पहरा देते हैं। काल निरंजन, अध्यात्म, अधिदेव और अधिभूत इन तीन शक्तियों के द्वारा अपने कार्य का संपादन करता है और इन तीनों के साथ चौबीस चौबीस हज़ार शक्तियाँ हैं। तो काल निरंजन बहत्तर हज़ार शक्तियों के द्वारा बेहद के द्वार पर पहरा देते हैं। इसके ऊपर महत ब्रह्म है और उसके ऊपर अव्याकृत का महाकारण शरीर है। का महाकारण शरीर, जिसमें तीन प्रकार की लीला होती है। अव्याकृत की अखंड गोलोकीय प्रतिबिंब लीला, अखंड रास की प्रतिबिंब लीला, यह सदा सर्वदा होती है। यहाँ चार दीप हैं, विष्णु लोक, नित्य वैकुंठ, श्वेत दीप, पुष्कर दीप। अब इसके ऊपर हम देखेंगे सबलिक ब्रह्म का स्थूल और अव्याकृत का महाकरण एक ही बात हुई। इसके ऊपर चिदानंद लहरी है और इसके ऊपर नित्य गोलोक है जिसे अखंड ब्रज भी कहते हैं और इसके भी ऊपर अखंड वृंदावन और इसके ऊपर चेतन ब्रह्म, जहाँ पर बसरी स्वरूप निवास करते हैं। इसके ऊपर सबलिक ब्रह्म है और उनके ऊपर केवल ब्रह्म। सबलिक ब्रह्म और केवल ब्रह्म एक ही धाम में है। जिस प्रकार से परम धाम में प्रतिदिन अक्षर ब्रह्म श्री के दर्शन को आते हैं, उसी प्रकार सबलिक ब्रह्म प्रतिदिन केवल ब्रह्म के दर्शन को आते हैं। और इन दोनों धामों के मध्य यमुना जी बहते हुए और इन दोनों धामों में नौ लाख कोस का अंतर और इसके ऊपर नित्य वैकुंठ है, जिसमें सतस्वरूप लक्ष्मी जी और सखियों सहित निवास करते हैं। इस बेहद भूमिका में धाम धनी ने श्री प्राणनाथ जी ने जीवों को आठ प्रकार के मुक्ति स्थान दिए हैं। इस नित्य वैकुंठ के आगे श्री परम धाम का अखंड अविनाशी ब्रह्मांड आया है। श्री परम धाम के ब्रह्मांड में श्री राज़ी के सत अंग अक्षर ब्रह्म और लक्ष्मी जी अपनी चौबीस हज़ार सखियों सहित अक्षरधाम में निवास करते हैं।
इस परम धाम में श्री राज़ी और राज़ी के सत अंग अक्षर ब्रह्म, लक्ष्मी जी और अपनी चौबीस हजार सखियों सहित अक्षरधाम में निवास करते हैं। और Nijdham के पच्चीस पक्षों का बयान धाम धनी श्री प्राणनाथ जी ने बड़ी युक्ति से मुखवाणी में दिया है। धाम तालाब कुंजवन सोए, मानिक नहरे वन की जोए, पश्चिम चौगान बड़ोवन कहिए, पुखराज सात घाट जमुना जी लइए। आठ सागर आठ जिमी के ए पच्चीस पक्ष धाम धनी के। आठ सागर आठ जिमी के ए पच्चीस पक्ष धाम धनी के। वर्णन करना अर्श का सो सब हिसाब अर्श के, गिनती सो भी अर्श की ये बातें मोमिन समझेंगे। इस परम धाम के वर्णन में किसी भी प्रकार की शंका नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये अखंड धन हाथ से निकल जाएगा। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। सदगुरु महाराज जी के चरणों में शत शत नमन।